Namaskar Dosto, welcome to Tech Mahato YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बातें करेंगे task definition के बारे में, किस तरह से आप जो है task definition क्रिएट करेंगे ECS के अंदर में, task definition क्या होता है, इसका पूरा मैं डिटेल्स में आज प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं। दोस्तों ये ECS का वीडियो नंबर 9 है और मैं आप लोगों के लिए जो DevOps का सीरीज़ बना रहा हूं उसमें ECS जो पहले स्थान पर है, जहां पर आपको ECS का ए टू जेड वीडियो मिलेगा। अब ECS AWS का बहुत ही एक पॉपुलर टूल है जो DevOps इंजीनियर होते हैं इसका काफ़ी यूज़ करते हैं। लेकिन दोस्तों केवल ECS सीखने से नहीं होगा, ECS सीखने के साथ-साथ आपको कुछ और टूल है जिसका बेसिक जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि bash script, Docker, Git, GitHub, ECR, ECS, code deploy, EKS, Jenkins, cloud formation और टेराफॉर्म। ये सारा का सारा वीडियो का जो कोर्स है वो मैं आपको प्लेलिस्ट में दे दूंगा। ECS का जो प्लेलिस्ट है उसके अंदर में सारा का सारा वीडियो आपको मिल जाएगा, जहां पर मैं एकदम बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल तक प्रैक्टिकल ओरिएंटेड कोर्स अपलोड कर रहा हूं। और दोस्तों लास्ट क्लास में जो हम लोग सीखे था कि क्लस्टर क्या होता है, किस तरह से क्लस्टर बनाते हैं, अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उस वीडियो को देख डालिए। आप जाइए प्लेलिस्ट में पूरे के पूरे जो है वीडियो नंबर 1 से लेकर के अभी तक जितना वीडियो बनाया हूँ सारे वीडियो को आप देखिए, ताकि आपको जो नॉलेज है वो इन्हेंस हो सके एकदम बेसिक से। दोस्तों अगर आपका बेसिक क्लियर रहेगा तो आप DevOps ECS में बहुत ही अच्छी तरह से काम कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि एक्चुअली में ECS में task definition क्या होता है। तो task definition का समझने के लिए ये कुछ पॉइंट है जो पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पर। और task definition is a required to run Docker container in Amazon ECS। देखिए अमेजन ECS के अंदर हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, डॉकर कंटेनर को रन करते हैं, राइट। और उसको रन करने के लिए हमारा task definition का ज़रूरत पड़ता है। Task definition is a blueprint for application and describe one or more container through attributes। तो ये एक ब्लूप्रिंट प्रोवाइड करता है जहां एप्लीकेशन के लिए, जहां पर हम डिस्क्राइब करते हैं कि हमारा एक कंटेनर या एक से ज़्यादा कंटेनर जो रन करेगा उसके एट्रीब्यूट्स को हम लोग डिफाइन करते हैं। Some attributes are configure at the task level but majority of the attributes are configure as a container level, right. तो जो एट्रीब्यूट्स हम डिफाइन करते हैं, राइट, तो एट्रीब्यूट जो कॉन्फ़िगर किया जाता है वो कंटेनर लेवल में कॉन्फ़िगर किया जाता है और वो कुछ कुछ टास्क लेवल में भी किया जाता है। सो चलिए जब समझते हैं इसका पैरामीटर क्या क्या होता है इसके task definition के अंदर में। पैरामीटर होता है उसका डॉकर इमेज, यहाँ पर हम डिफाइन करते हैं कि हमारा जो कंटेनर रन करेगा कौन सा इमेज में रन करेगा, जो हमारा कंटेनर होगा उसका कितना सीपीयू होगा, कितना मेमोरी होगा, इंस्टेंस कौन सा इंस्टेंस टाइप में जो हमारा जो कंटेनर है वो रन करेगा, उसका जो डॉकर का जो नेटवर्किंग नेटवर्किंग जो मोड रहेगा वो कौन सा रहेगा, Fargate हम चूज़ करेंगे या डिफ़ॉल्ट वीपीसी लेंगे या जो हम ले रहे हैं नेटवर्किंग मॉडल जैसे ब्रिज, होस्ट, ये सब मॉडल हम यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। लॉगिन इन्फॉर्मेशन क्या होगा वो हम डाल सकते हैं, right. Whether the task should continue run if container finishes और फेल, अगर कंटेनर फेल हो जा रहा है तो क्या टास्क चलेगा, कौन सा टास्क चलेगा, उसका वॉल्यूम को हम लोग अटैच करेंगे, वॉल्यूम का कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा, ये सब हम यहाँ पर डिफाइन करते हैं, राइट। सो थोड़ा सा और डिटेल डिटेल में समझते हैं। जो कंटेनर होता है, राइट, कंटेनर टाइप जो होता है हमारे यहाँ पर, अगर मान लीजिए कि Fargate टाइप हम लॉन्च कर रहे हैं, सो Fargate टाइप लॉन्च करते समय में क्या होता है कि task definition हम लोग जब डिफाइन करते हैं तो task definition किस तरह से होगा, ई सी टू टाइप लॉन्च होगा या Fargate होगा, वो हम चूज़ करते हैं। तो Fargate के अंदर में हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, राइट। अगर ये प्रैक्टिस अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाता है तब हम ई सी टू लॉन्च टाइप में जाकर प्रैक्टिस करेंगे, वो हम करेंगे, राइट। तो इन अब क्या है कि इसको समझने के लिए समझ तो जानना पड़ेगा आपको जो बेसिक इन्फॉर्मेशन, task definition का नाम जानना पड़ेगा, टास्क रोल क्या होता है समझना पड़ेगा। तो task definition क्या है उसका एक नाम हम डिफाइन करते हैं, task definition का आपका नाम होगा, रोल आपका जो Fargate लॉन्च टाइप है, राइट, जो तो उसको आप क्या रोल देंगे, राइट, रोल देना पड़ता है यहाँ पर। नेटवर्किंग मोड क्या यूज़ करेंगे, टास्क जो एग्जीक्यूट होगा उसका रोल क्या देंगे, राइट। यहाँ पर आप डिफाइन करेंगे, सीपीयू में डिफाइन करेंगे, कंटेनर का डेफिनेशन आप डिफाइन करेंगे, सर्विस इंटीग्रेशन डिफाइन कर, कर करेंगे, प्रॉक्सी कॉन्फ़िगरेशन डालेंगे, लॉग रूट कॉन्फ़िगरेशन डालेंगे, वॉल्यूम जो अटैच होगा उसके बारे में इंफॉर्मेशन डालेंगे, राइट। और, और एडवांस मोड में जब जाएंगे तो आपको यहाँ पर health check, environment, environment variable, container time out, networking setting, storage, resource limit and Docker, यहाँ से बहुत कुछ आपको समझ में अभी नहीं आ रहा होगा, बट तभी ये समझ में आएगा जब इसका प्रैक्टिकल हम लोग करेंगे और उसके प्रैक्टिकल हम देखेंगे इसका जो है कहाँ कहाँ पर सेटिंग यूज़ हो रहा है उसके बारे में हम लोग समझेंगे तो बहुत ही बढ़िया से आपको समझ में आने वाला है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं कि इसका जो है task definition एक क्रिएट कर लेते हैं और करके हम आपको दिखाते हैं कि कैसे ये काम करता है, राइट। तो हम चले जाते हैं कंसोल में और हमारा ये क्या है, ये हमारा आपका देख पा रहे हैं क्लस्टर है। लास्ट क्लास में दिखाया था किस तरह से आप क्लस्टर को क्रिएट करेंगे। अब हम जाते हैं task definition में। हाँ, क्लस्टर किस तरह से क्रिएट करेंगे, अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ये वीडियो समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, तो आप जाइए पहले उस वीडियो को देखिए और फिर आकर ये वीडियो को देखिए, राइट। तो task definition में हम चले गए, यहाँ पर ऑलरेडी एक टास्क बना हुआ है, बट मैं एक तो टास्क नया से क्रिएट करता हूँ, क्रिएट न्यू task definition. अब हम क्रिएट करेंगे तो यहाँ पर हम चूज़ करेंगे Fargate, राइट। तीन तरह का हमको ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पर ले लेंगे Fargate लेंगे, लेकर के हम क्लिक करेंगे नेक्स्ट स्टेप और जाने के बाद देखिए यहाँ पर कि task definition का नाम हम देंगे, तो हम यहाँ पर दे रहे हैं Task definition right Fargate demo, right नाम दे दिए, कुछ भी हम नाम दे सकते हैं, समझने के लिए हमने यहाँ पर दे दिए। टास्क एग्जीक्यूशन रोल यहाँ पर चूज़ करेंगे, ECS task execution role को चूज़ कर ले लेंगे। करने के बाद यहाँ पर देख रहे हैं नेटवर्क मोड ऑटोमेटिक यहाँ पर A W S V P C ले लिया है तो उसको ही रहने देंगे। ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर हम लोग लेंगे लिनक्स लेंगे हमेशा, और यहाँ पर टास्क एग्जीक्यूशन रोल आपको यहाँ पर दिखाई देगा तो इसको हम ले लेंगे टास्क एग्जीक्यूशन रोल को। और मान लीजिए रोल अगर नहीं रहेगा तो आप क्रिएट न्यू रोल पर क्लिक कर दीजिएगा तो नया रोल क्रिएट हो जाएगा। अब जो ये कंटेनर है राइट, उसका लिए हम जो है मेमोरी चूज़ करेंगे तो हम लेंगे पॉइंट फाइव जी बी और इसका भी सी पी ले लेंगे पॉइंट टू फाइव ले लेंगे राइट। अब इसके लिए हम लोग कंटेनर का जो है, एक कंटेनर में इतना जो है मेमोरी और इतना जो है हमारा सी पी यू लगेगा। अब क्या करेंगे, हम ऐड कंटेनर में क्लिक करेंगे राइट। यहाँ, यहाँ पर हम कंटेनर का डेफिनेशन हम लोग डिफाइन करेंगे राइट। तो ऐड कंटेनर में क्लिक करते हैं, यहाँ पर कंटेनर का नाम देंगे। तो सपोज हम मैं रन कर रहा हूँ यहाँ पर आ, वेब ऐप, वेब ऐप रन कर रहा हूँ यहाँ पर, और इमेज यहाँ पर देना पड़ेगा, कहाँ से वो इमेज को उठाएगा राइट, वेब ऐप का इमेज। तो कंटेनर के लिए मैं बोला कि कंटेनर का इमेज होता है। अब उसका इमेज के लिए ऑलरेडी आप लोगों को बताया था, गिटहब बता दिया था राइट, और ई सी आर बता दिया था। तो गिटहब और ई सी आर के अंदर में आपका इमेज रहता है। तो लास्ट क्लास में मैं ऑलरेडी आपको ई सी आर के बारे में बता दिया हूँ, तो वहाँ पर एक इमेज में रखा था, तो उस इमेज के ऊपर हम लोग काम करेंगे। तो ई सी आर क्लिक किए और इलास्टिक कंटेनर सर्विस को हम लोग ओपन करते हैं। ओके, तो ओपन करने के बाद हम चले जाएंगे यहाँ पर, हम देखेंगे हमारा रिपोजिटरी में क्लिक करेंगे और हमारा एक रिपोजिटरी बना होगा। ओके, तो हमारा रिपोजिटरी यहाँ पर बना हुआ नहीं है। तो चलिए हम एक रिपोजिटरी हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। कैसे हम लोग क्रिएट करेंगे यहाँ पर, इसके लिए हम लोग करेंगे क्रिएट रिपोजिटरी और रिपोजिटरी का नाम दे देंगे, यहाँ पर दे देते हैं यहाँ पर वेब ऐप, और यहाँ पर देने के बाद हम करते हैं क्रिएट रिपोजिटरी। अब इस रिपोजिटरी के अंदर में हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इमेज को डालना पड़ेगा राइट। सो यहाँ पर इमेज हम कैसे डालेंगे, इमेज डालने का तरीका है, अब हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पर कुछ इमेज नहीं है, तो इमेज हमें चाहिए। इमेज कहाँ से मिलेगा, तो उसके लिए हम ऑलरेडी जब ई सी आर के क्लास करा रहे थे तो वहाँ बताए थे किस तरह से आप ई सी आर क्रिएट करना है, उसको अंदर इमेज कैसे अपलोड करना है। आप उस वीडियो को देखिए, वहाँ पर मैं डिटेल्स में समझाया हूँ। बट यहाँ के लिए मैं क्या करूँगा कि एक इंस्टेंस को मैं लॉन्च कर लेता हूँ तो ये जो देख रहे हैं ये इंस्टेंस जो रनिंग हो रहा है, लास्ट टाइम हम लोग जो, जो क्लस्टर बनाए थे उस क्लस्टर के लिए रनिंग हो रहा है ये, राइट। तो इसको अभी रहने देते हैं। हमारा जो इंस्टेंस था वो कहाँ था, दूसरा रीजन में था, मुंबई में था। सो मुंबई में मैं जाता हूँ। जाने के बाद हम यहाँ पर कौन सा बनाए थे, ये वाला, इसको हम लोग क्लिक करेंगे। अच्छा ये रनिंग है, कोई बात नहीं है, तो अच्छा है। टर्मिनस में जाते हैं और आपको यहाँ पर मिलेगा ECS प्रोजेक्ट वाला, ये है हमारा है। इस पर क्लिक करते हैं, आईपी को हम लोग पेस्ट करते हैं, इसको कनेक्ट करते हैं, right. So sudo hyphen i docker images, देखिए ऑलरेडी मेरा डॉकर का इमेज यहाँ पर पड़ा हुआ है, देख पा रहे हैं। तो इस इमेज को हम लोग क्या करेंगे, कंटेनर के अंदर में पुश करेंगे, राइट। सो कैसे करेंगे, that is very simple process है। उसके लिए क्या करेंगे, हम लोग कंटेनर में चले जाते हैं और यहाँ पर हम करेंगे व्यू पुश कमांड में क्लिक करेंगे तो सब कुछ यहाँ पर आपको बना बनाया रेडी मिल जाएगा, राइट। सो हम यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे, पहले उसके अंदर में लॉगिन कर लेंगे। ये देखिए, ओके, लॉगिन सक्सेस हो गया। अब कैसे लॉगिन होता है, लॉगिन कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे बताया हूँ मैं, तो बार बार मैं कह रहा हूँ आपको कि आप इस ये जो इस ईयर का जो मैं क्लास कराया हूँ, दो तीन क्लास आगे ही कराया हूँ, उसको आप चेक कर लीजिए। और डॉकर बिल्ड, तो डॉकर बिल्ड ऑलरेडी है, हमारा इमेज बना हुआ है। इस इमेज को क्या करेंगे हम लोग टैग करेंगे, तो इमेज बना लेते हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे और हम यहाँ पर जाते हैं, डॉकर फाइल कहाँ है, एल एस हम क्लिक करेंगे तो हमें दिखा देगा यहाँ पर ये डॉकर रेपो है, ई सी आर है, तो ई सी आर के अंदर जाते हैं। ये ई सी आर के अंदर में ही बनाए थे हम लोग। एल एस करते हैं, देखिए ये index dot H T M L है। तो ये कमांड को हम यहाँ पर डालते हैं और हमारा देखिए कि एक इमेज ऑटोमेटिक बन जाएगा। ओके, सो ये इमेज बन रहा है, देख पा रहे हैं, इमेज हो गया बनकर रेडी मेरा। और इसको क्लियर करते हैं, डॉकर इमेज क्लिक करते हैं तो देखिए हमारा एक नया इमेज बन गया है। अब इस इमेज को एक टैग देंगे, कहाँ से टैग देंगे, सब कुछ कमांड यहाँ पर अवेलेबल है। इस कमांड को कॉपी करते हैं, इंटर प्रेस करेंगे, इंटर बन गया, टैग बन गया। और फिर पुश कमांड को क्लिक करेंगे, यहाँ पर राइट क्लिक इंटर, अब ये पुश हो रहा है देखिए।
तो ये पुश हो चुका है, देख पा रहे हैं यहाँ पर। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम जाते हैं और इसको हम लोग करेंगे रिफ्रेश, रिफ्रेश। तो देखिए यहाँ पर एक ठो आ गया, राइट। तो इसको हम क्या करेंगे, हम यू आर आई है, इमेज यू आर आई कॉपी कर लेते हैं और जो हमारा ई सी आर था, कहाँ था ये ECS, वहाँ जाते हैं, इसको हम लोग पेस्ट कर देते हैं, राइट। सो ये चीज़ आपको देना पड़ेगा। पेस्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर जो भी डिफ़ॉल्ट सेटिंग उसको रहने देते हैं, कुछ चेंज नहीं करेंगे हम लोग। और ये पोर्ट मैपिंग यहाँ पर दिखा रहा है, तो पोर्ट मैपिंग को हम क्या करेंगे, रहने देते हैं, जैसा है वैसे ही रहने देते हैं। यहाँ पर कुछ भी सेटिंग अभी चेंज नहीं करेंगे, बाद में हम लोग समझेंगे बढ़िया से। बट अभी के लिए पहले एटलीस्ट हमारा जो पहला जो टास्क है वो टास्क अच्छी तरह से कंप्लीट होना चाहिए, राइट। सो एक बार और देख लेता हूँ मैं, ये हो गया इमेज, पोर्ट नहीं देना है, हेल्थ चेक भी नहीं देना है, राइट। और इन्वायरमेंट नहीं चाहिए हमारा, कंटेनर टाइम और नेटवर्किंग, नेटवर्किंग जो है जैसा है वैसे रहने देंगे अभी, ओके। रीड ओनली रूट वाला रहने देंगे, रूट का कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर डॉकर वाला कोई ज़रूरत नहीं है, करेंगे यहाँ पर ऐड। तो इमेज हमारा ये ऐड हो गया है कंटेनर, तो ये कंटेनर ऐड हो गया, देख पा रहे हैं। नीचे हम आएंगे, इनेबल प्रॉक्सी नहीं चाहिए हमको, यहाँ पर आएंगे, करेंगे यहाँ पर क्रिएट, राइट। तो एक बार और हम देख लेते हैं, ये सब कुछ मेरा डिफ़ॉल्ट रहेगा, ओके। सो हम करते हैं यहाँ पर क्रिएट। अब क्रिएट करते ही ये हमारा जो है ये क्रिएट हो गया, बहुत ही जल्दी क्रिएट हो गया। तो व्यू task definition में क्लिक करेंगे। सो देखिए हमारा ये task definition बन गया है, राइट। तो उसका ये बारे में यहाँ पर दिखा रहा है task definition का। सो अच्छा ओके, तो अब मान लीजिए क्या है कि न्यू जो रिवीजन दिखा रहा है। सपोज आपने क्या किया कि आपका ई सी आर में फिर से आपने क्या किया, नया जो है आपने इमेज जो है यहाँ पर पुश किया, आप चाहते हो वो इमेज रन करे, तो आप यहाँ पर चले जाएंगे सिंपल और न्यू रिवीजन में क्लिक करेंगे तो आपको क्या करेगा कि यहाँ पर जाकर कंटेनर में जाएंगे और यहाँ पर उस इमेज का नया जो है फिर से आप डाल देंगे और अपडेट कर देंगे, राइट। वो जो यू आर आई में बताया कैसे देखना है आपको U R I, so U R I में आप जाएंगे, ये यू आर आई को कॉपी कर लीजिए और वहाँ पर फिर इसको डाल देंगे, तो वो क्या होगा, अपडेट हो जाएगा। तो नया इमेज जो है अपडेट हो जाएगा, पुराना ही आपका कंटेनर के ऊपर, राइट। तो इस तरह से आप जो है कर सकते हैं। तो हमारा ये task definition भी हो गया हमारा, राइट। अब देख पा रहे हैं task definition, टास्क ये आ गया है। और अब क्या करेंगे, क्लस्टर के अंदर में हम लोग क्या करेंगे कि टास्क जो डेफिनेशन हम लोग बनाए हैं, राइट, क्लस्टर जो बनाए हैं यहाँ पर, अब क्लस्टर के अंदर में हम लोग उसको task definition को टास्क में ऐड करेंगे, राइट। सो नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे किस तरह से हम जो टास्क में इसको, अ, अ, task definition को हम ऐड करते हैं और वहाँ पर हम डिफाइन करेंगे इसे कितना टास्क मेरा रन करना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो का प्रैक्टिकल खुद से आप करके देख लीजिए और, अ, नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को SBSCRIBE कर दीजिए, बेल आइकन दबाकर ऑन नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि कम से कम कमेंट जरूर करें, तभी हमको समझ में आएगा कि आपका वीडियो अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। आपका जो भी पॉइंट है, जो भी मन में आता है उसके बारे में आप कमेंट करें, वीडियो को एक बार लाइक जरूर से जरूर कर दे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।